सो गाईस आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि सिंट्रल बैंक आफ इंडिया में आप अपना धार लिंक कैसे कर पाएंगे आउनलाइन घर बैठे जिया गाईस आफ लावा आउनलाइन भी एक ऐसा तरीका है जिसके जरीए आप लोग घर बैठे अपने बैंक एकाउंट में अपना धार कार्ड इसली लिंक कर सकते हो केवल केवल मोबाइल नंबर के जरीए तो आज के इस वीडियो में आप लोग को कम्पलीट प्रोसेस आप लोग को बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे आप लोग को करना होगा अगर बाई मिस्टेक अगर आप लोग का प्रॉसेस नहीं हो पाता है पुरा या फिर कुछ एरर आ जाता है तो आप लोग को क्या करना है और किस तरीके से आप लोग अपना धार लिंक कर पाएंगे जिया गाईस आज के डिजिटल दुनिया के सवे में आप लोग को बैंक जाने के जरूरत नहीं है हर बैंक आपके पास में है बस सही चीजे और लेगल चीजे आपके पास होने चाहिए तो हेगा इस वागत आप सभी का एक और सांदर वीडियो में तो चलिए आज का वीडियो सुरू करते हैं देखिए जब से गवर्मेंट का गाईडलाइन आया है 31 मार्ज 2018 से सभी बैंक अपने अपने कस्टमर का एक आधार लिंक करवा रहे हैं उनके अकाउंट में इसलिए आप लोगों को भी अगर ओल्ड एकाउंट है या फिर आप लोग का अधार लिंक नहीं है तो आप लोग जल्दी से जा करके अपना लिंक कर लें तो देखिए लिंक करने का तरीका ये है कि सिंप्ली आप लोगों को गूगल में ये लिक करके सर्च कर लेना है अधार लिंक digit का यहाँ पर बोला जा रहा है यहाँ पर आप लोग एकाउंट नमबर डालेंगे अपना तो चलिए मेरा जो भी एकाउंट नमबर है मैं यहाँ पर डाल दे रहा हूँ ठीक है तो आप लोग भी अपना सही और सही तरीके से अपना यहाँ पर account number डालें otherwise आप लोग का अधार सीडिंग नहीं हो पाएगा यानि link नहीं हो पाएगा खाते से ठीक इसके बाद आप लोग देख सकते हो कि यह दूसरे number पर यहाँ पर बोला जा रहा है अधार card number तो देखिए अगर आपका account है तो आप अपना गिया अधार number डालें किसी औरका आधार number आपको यहाँ पर नहीं डालना है क्योंकि किसी अधार का इधार number डालेंगे तो आप लोग का यह failed हो जाएगा तो देखिए यहाँ पर अधार नमबर फिल कर देना है जैसे अधानमर फिल करेंगे तो यहाँ पर re-inter connect ले बोला जा रहा है अधानमर तो चलिए मैं re-inter कर दे रहा हूँ अधानमर और जैसे re-inter करूँगा तो इसके बाद यहाँ पर एक mobile नमबर आप लोगोगो को देना ठीक है लेकिन इसमें यहां पर वही नंबर देना है जो आपके एकाउंट के साथ लिंक हो ठीक है तो मेरा यहां पर यहां पर यह नंबर एकाउंट के साथ लिंक है तो मैं यहां पर दे दे रहा हूं गैस वैसे तो मेरा कोई एकाउंट इसमें नहीं है लेकिन यह मैं मान करके के दे रहा हूं कि मेरा इस तरीके से है ठीक है वैसे मेरा सिंट्रल बैंक आफ इंडिया में एकाउंट नहीं है इसके बाद आप लोग को यहां पर आई एगरी टम्स कंडिशन आप लोग को थोड़ा पढ़ना होगा यहां पर कंसेंट पर किलिक करने से पहले जैसे देख सकते अदिन गिया और इसके बाद क्या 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 करवाया है यह चया है तो पूरी डीटेहल पढ़ सकते हैं वैसे आपको पढ़ना चाहिए ठिक है तो इसके अलौए आप लोग में इहां पर देख सकते हुं कि सारी सारी चीजह आया पर आप यहां पर I heard ले ठीक है और यहां पर अधार authentication को ले करके है कि आप मतलब agree है यहां पर verify किया जा रहा इसलिए ठीक है इसके बाद consent पर click करेंगे और consent पर click करने के बाद आप लोग को submit करना है देखिए अगर by mistake किसी वज़ा से आप लोग का यहां पर अधार link नहीं हो पा रहा ह है ठीक है तो आप लोग kindly अपने further bank में जा करके आप लोग अपना जो है अधार सेडिंग यहां पर नीचे दिया हुआ है देखिए central bank आप इंडिया में यह facility दिया है कि आप लोग online कर सकें लेकिन अगर online नहीं हो पा रहा है कोई problem आ रही है तो आप लोग home branch में जा करके बसांद आया होगा तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना वीडियो का लाइक कर देना और शेयर भी कर देना हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नए सलूसन साथ अब तक के लिए बाए बाए